मैं तो उस फिल्म बनाने वालों से सिर्व इतना जानना चाहता हूँ क्या ये डॉक्यूमेंटरी है या क्या ये एक कमर्शल फिल्म है अगर ये डॉक्यूमेंटरी है तो फिर हम मान के चलेंगे कि इसमें जो आपने दिखाया सही दिखाया है लेकिन फिल्म बनाने वाले भी कहते हैं कि it is based on reality but it is not a documentary उसमें तरह तरह के जूट दिखाए गए हैं बिल्खसूस उस वक्त की हकूमत के बारे में हकीकत ये है कि जब ये वाकिये हुए जब कश्मीरी पंडित यहां से निकल गए उस वाक्त फारूक अबडुला वजीरियाला नहीं था उस वाक गव्णर राज था जग मोहन साब गवणर थे वीपी सिंग सहाब की हकूमत थी और वीपी सिंग की हकूमत के पीछे कौन ख़ड़ा था बीजेपी बीजेपी की हकूमत थी मरकज में जब कश्मीरी पंडित यहां से चले गए तो ये क्यों नहीं दिखाते हो आप पिक्चर में फारूक अब्दुल्ला को तो आप दिखाते हो लेकिन वीपी सिंग के पीछे बीजेपी को क्यों नहीं दिखाते हो वीपी सिंग की हकूमत थी उस वाग जब निकले तो आप ये सचाई के साथ इस तरह खिलवाड करना ये अच्छी बात नहीं है और आपने सही कहा यहां सिर्फ एक कौम ने कुर्बानिया नहीं दी अगर कश्मीरी पंडित मरे हैं हमें उसका बेहत अफसोस है नहीं होना चाहिए था लेकिन क्या कश्मीरी मुसल्मान नहीं मरे क्या कश्मीरी सर्दार नहीं मरे अगर यहां लोग घर से निकल गए बे घर हुए तो उसमें सब मध़भ के लोग शामिल है मुसल्मानों ने भी अपनी मकाने छोड़के कश्मीर छोड़के कुछ तो अभी तक वापस नहीं आए हमारे सिख भाई बहन वो भी चल चोड़के गए हमारे किश्मीरी पंडित भाई बहन भी चोड़के गए हमें असबात का अफसोस है और हम कहते हैं न माहौल ऐसा बनना चाहिए कि ये वापस आए